शिप्र इस दिले में किसा eyelids की परिशानी कम होने का नाम नहीं ले रही है किसान पहले से एक हाथ की परिशानी जेल रहे हैं अब उन्हें बिजली संकट का भी सामना करना पर रहा है बिजली संकर से परिशान पौरे विधानसाबा शेत्र के बील, वरा, कला और कमला खेडी के किसानों ने बुदवार को बिजली कमपनी के पौरी आफिस में पहुच कर हंगामा कर प्रदिशन किया किसानों ने बताया किसे चाएक लिए बिजली कमपनी द्वारा 24 घंटे में 10 घंटे बिजली देने का नियम बनाया गया है लेकिन पिछले काफी समय से उन्हें 10 घंटे में ही केवल आदा घंटा बिजली मिल रही है जिस कारण एक और जहां किसान अपने खेतों के स्टाय नहीं कर पा रही महीं दूसरी और रात रात भर बिजली के इंतजार में खेतों पर रुक कर परिशान होना पर रहा है किसानों की समस्या के निराकरन के लिए बिजली कंपनी के सुपरवाइजर अभी चौहान ने एक दिन का समय किसानों से मांगा है उनका कहना है कि 24 घंटे में किसानों की इस समस्या का समाधन कर दिया चाएगा अब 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 जमाधे पुरा अब जमाएब का उरा ने आसे जो ग्रामी डायते ये क्या कुछ मामला था हो क्या आसवासंदी आपने लोगों की विए सप्लाइच चल नहीं कारी कुछ लोगों दुआरा वे च्रचानों कर रहे हैं लाइन होते जिसके पार से जाएगी तो आप से आयो तो जिली नहीं मिल लाइए किसान परिशान वारी इन चाहतना से बिल्गूल बिली नहीं आ रही है गण्टा रही है कौने तो आपने जहां पर आके अधिकारियों से बात की है साब से बात हुए साब ने बोल दहीं कि मतलब अधिकारियों से बात हो जाएं कि आस्वासंदी आ जाएगी और जैसे कल तक नहीं आती तो फिर आपको कुछ और कुछ प्रोगाम रहेगा किसानों की समस्या आए क्या समस्या आए कि तीन घंटा पी नहीं मिल लेए तो आपने आपर आया तो आदिकारी वगरा किसी से बात हुई है साब से बात हुए रभी च्वान से बिनने कल्लक आश्वासन दिया है कि बीली आपको टाइन पे मिलेगी और दस गंटा बीली मिलेगी